हरियों परणां हमारे चहरे या शरीर की किसी भी अंग पर कई बार ऐसे निशान पड़ जाते हैं जो बहुत ही भद्दे लगते हैं उन निशानों का कारण कुछ भी हो सकता है जैसे कील मुहा से जलना खरोंच लग जाना या फिर आखों और होठों के नीचे डार्क स्पोट्स आज मैं आपको बताऊंगा इन्हें हटाने के उपाए ताकि आपकी खूब सूर्ती कहीं से भी कम ना पड़ी उपाए नमबर एक नीमबू नीमबू का रस नै केवल चहरे से गहरे निशान मिटाता है बलकि इसको चहरे पर रगड़ने से चहरे की रंगत भी बदल जाती है उपाए नमबर दो एलोवेरा एलोवेरा जैल लगाने से तवचा पर पड़े गहरे चकते धीरे धीरे हलके पड़ने लगती हैं और इनसे मुहासे भी ठीक हो जाते हैं और मुहासों के दाग भी चले जाते हैं चहरे में चमक आ जाती है आपका चहरा एक कांती में चहरे की तरह चमक उड़ता है उपाए नमबर तीन लहसुन लहसुन को पीस कर हलके से चहरे पर पांच मिनिट के लिए लगाएं और फिर धोलें इसे लगाने से डार्क स्पोट हलके पड़ जाते हैं और आपकी तवचा चमकने लग जाती हैं उपाए नमबर चार ग्रीन टी ग्रीन टी को चहरे पर गीला करके लगाने से चहरे का रंग साफ हो जाता है इसे रोजाना दिन में दो बार पांच मिनिट के लिए लगाएं चहरे पर चमक आएगी उपाए नमबर पांच शहद शहद को चंदन पाउडर के साथ मिलाईए और उसमें हलका सा निम्बू नी चोड़ लीजिए इस पैक को चहरे पर लगाकर साफ तवचा पाईए आपका चहरा एकदम गोरा हो जाएगा और उस पर पड़े ताग धपे और निशान सभी खतम हो जाएंगे उपाए नमबर छे प्याज प्याज के रस को गहरे निशान पर लगाईए और कुछ ही दिनों में देखिए कि गहरे रंग के ताग किस तरह से साफ हो जाते हैं और आपके चहरे की रंगत वापस लोट आती है उपाए नमबर साथ चंदन पाउडर चंदन पाउडर को दही के साथ मिक्स कीजी और इसमें निम्बू की चार बूंद डाल लीजी इसको लगाने से आपके चहरे के डार्क स्पॉट कायब हो जाएंगे आपका चहरा चमक उठेगा तो ये थे वो अचूप उपाए जिन से आप अपने चहरे की खोई हुई रंगत वापस ला सकते हैं धन्यवाद हरियों परणाप ओ आईए जुडे रहिए मेरे यानि बाबा टीन पीर के साथ और जानिए धेर सारी बिमारियों के लाज और अपने सौंदरिये को बढ़ाने के नुस्खे धन्यवाद